गट बंदन सीरल में गट बंदन होने जा रहा है रगु और धनक का I mean सीरल का नाम इसलिए रखा गया है क्योंकि जो रगु और धनक है उनके प्यार को मंजल मिलने जा रही है I mean इनकी जो मौनसून वेडिंग है ना वो होने जा रही है आप कहेंगे क्या शादी का कोई theme है थीम नहीं है वो तो महने अभी अभी बनाया है क्योंकि बारिश का मौसम स्टार्ट हो गया है और मौनसून वेडिंग से पहले क्या होता है अरे मेहंदी की रस्म होती है आप भी ना तो एक काम करते हैं आपको लेकर चलते हैं रघू और धनक की महन्दी की रस में आज शादी से पहले रगू और धनक की महन्दी रस में हो रही है पूरा परिवार जश्न में दूबा हुआ है माई भी काफी हापी रग रही है आज मैं तरको महन्दी रगाईगी लेकिन ये क्या महन्दी रचाने बैठी ब्रहनक और रगू के हाथ में ये हत्कड़ी क्यों बनी है चलिए हम इस हत्कड़ी का राज भी खोल देते हैं हुआ यू कि महन्दी के लिए तयार हुई धनक बर रगू को ज़ादा ही प्यार लुटा रहे थे लेकिन इन दिनों एक स्पेशल केस में लगी आईपेस धनक का फोन रगू के रोमान्स का दुश्मन बन रहा था यू के बस फिर क्या था जनाब ने दनक को खुद के साथ हत्कड़ी में कैद कर लिया और चाभी को बाहर वेख दिया इसको वो थे प्यार की अफिर एक बात अब है ना तो सिर्फ और सिर्फ प्यार करनेगा विल्कुल तुम और मैं है लेकिन बस एक मेंसेज जिए अभी रगु और धनक का रोमांस चल गी रहा था कि अचानक यहां आतब की नानी दादी के आने से सारा मूल्स पॉइड हो गया है नानी है मैं तक बंदे को समझी निया कि मैं दादी की नानी है तो दादी से क्या लेना मूल्स पॉइसे इस मौके के लिए रगु और धनक ने आज स्पेशल गेटब भी लिया है हमने गुजराती स्टाइल का सरहाईदार कांच के वंक वाला मेने लेंगा पेला है और इसमें पूरा फुल्टू मैचिंग है बहुत जूरी भी मैच करके पेला है और इसमें कुछ गुजराती स्टाइल निया है जिए इस लेटकियों को पसंद होता है वैसी बैंगा दूसरी शादी से पहले रगु ने धनक को जो लॉकेट किफ्ट किया है वो भी काफी स्पेशल है इसमें हमारी फोटो है मैं अगर कहूं तुम सासी यानि दूसरी शादी अभी हुई नहीं लेकिन रगु अभी से ही धनक के साथ अनिमून मनाने के चेक करने लगे है हनिमून पर धनक क्या पहनेंगी रगु ने ये तक तै कर लिया बियोरपोर्ट इंडिया टीवी